हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है मेरे चैनल Investment Yogi पर। फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाइए और उसके बाद नोटिफिकेशन में ऑल का बटन जरूर दबाइए ताकि आपको मेरे नए नए वीडियोस के नोटिफिकेशन हमेशा मिलते रहें। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की कंपनियों में से एक, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जो कंपनियां होती हैं उनमें से एक एक इंपॉर्टेंट कंपनी है भेल। भेल यानी भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड। आपने थंबनेल में सही देखा, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड ने धमाका कर दिया। क्या धमाका किया? भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड यानी BHEL back in black in F Y twenty one twenty two, post profit F Y twenty one twenty two after two years of losses. दो साल के लॉस के बाद कंपनी अब प्रॉफिट में आ गई है। टर्नओवर अप हो गया है चौबीस परसेंट और बीस परसेंट इन्होंने डिविडेंड पेमेंट किया है। पैट यानी प्रॉफिट आफ्टर टैक्स चार सौ दस करोड़ रुपए एज अगेंस्ट दो हजार सात सौ सत्रह करोड़ के लॉस एफ वाई ट्वेंटी टू में जो हुआ था, यानी कंपनी अब वापस अपने फॉर्म में वापस आ गई है। इस दौरान सभी ने देखा कि कोविड हुआ, सारी चीजें हुई और उसके बाद भी कंपनी वहां से निकली है। अब कंपनी क्या कहती है? कंपनी ने प्रेस रिलीज जारी किया है और उसने कहा है कि while revenue, revenue from operation जो इनका हुआ है वो चौबीस परसेंट बढ़ा है और बढ़कर इक्कीस हजार दो सौ ग्यारह करोड़ हुआ है अगेंस्ट सत्रह हजार तीन सौ अट्ठारह करोड़ इन प्रीवियस ईयर। पिछले साल सत्रह हजार तीन सौ आठ करोड़ रुपए का इन्होंने सेल किया और अब इक्कीस हजार दो सौ ग्यारह करोड़ यानी चौबीस परसेंट इन्होंने ज्यादा सेल किया। ओवरऑल अब बात करते हैं प्रॉफिट बिफोर टैक्स की, तो चार सौ सैंतीस crore against loss of three six one two crore in the year before. एक साल पहले तीन हजार छह सौ बारह करोड़ का प्रॉफिट बिफोर टैक्स में लॉस था और आज छह चार सौ सैंतीस करोड़ का प्रॉफिट बिफोर टैक्स इस साल। ओवरऑल कंपनी ने अचीव किया है E B I D T A एक हजार एक सौ करोड़ का। This has been achieved despite tremendous pressure on margin. Margin में इतना ज्यादा प्रेशर था, किस वजह से प्रेशर था? मेटल प्राइसेस जबरदस्त तरीके से बढ़े हुए थे। Increase in other material and fuel cost भी बहुत बढ़ गया था। सभी चीजों के दाम जो इनके इनपुट कॉस्ट है वो बढ़ गए थे। उसके बाद भी इन्होंने ये जबरदस्त परफॉर्मेंस दिया है। Profit after tax stand four hundred ten crore against a loss of two seven one seven crore in the previous year. पिछले साल के मुकाबले इन्होंने प्रॉफिट पोस्ट किया, पिछले साल सत्ताईस सौ करोड़ रुपए का लॉस हुआ था इन्हें। नोटेबली नोट करने वाली बात है कि the company has declared dividend of twenty percent for F Y twenty one twenty two after a span of three years. तीन साल के बाद कंपनी अब जाकर के डिविडेंड देने जा रही है, जो कि एक बहुत अच्छा साइन है कंपनी के लिए। अब देखिए ये क्या कहते हैं, this performance is a result of shift in focus towards project centric operations over the last couple of years. उनका जो फोकस है वो प्रोजेक्ट सेंट्रिक ऑपरेशन पर हुआ था। कंपनी हाई, ने हाईएस्ट लेवल ऑफ एग्जीक्यूशन, जो भी इनको प्रोजेक्ट मिलते हैं इसको जो है ये जबरदस्त तरीके से एग्जीक्यूट कर रहे हैं और उसमें ये कहते हैं कि ये पांच साल में सबसे हाईएस्ट है एग्जीक्यूशन के लेवल पर, as well as highest ever project closure. Project को अब जो भी ये अपने हाथ में ले रहे हैं तो उसे जल्दी से जल्दी उसे क्लोज करने की कोशिश कर रहे हैं। इसके कारण क्या हुआ कि कैश सरप्लस इनके पास 660 करोड़ रुपए के आपके पास दिखाई देते हैं 31 मार्च 2022 को। The company had cash and bank balance net borrowing 2409 crore as compare to 1868 crore. Company के पास कैश और बैंक बैलेंस जो है नेट बोरोइंग 2409 करोड़ एज कंपेयर टू 1868, ये भी बढ़ गया हुआ है। और इस पर्टिकुलर ईयर में BHEL has commissioned and synchronized 4119 megawatt of power plant. BHEL ने 4119 मेगावाट के पावर प्लांट बिजली के घर बना के दिए, सोलर प्लांट, कैप्टिव सेगमेंट और एडिशन जो है इन्होंने स्टीम जनरेशन में चार सौ, एक हजार चार सौ साठ मेगावाट बना करके दे-, देश के नाम समर्पित किया। The company has also commissioned its first FGD plant. इन्होंने अपना पहला FGD plant जो है एनटीपीसी दादरी में बना के दिया and country's largest air cooled condenser at North Karanpura. देश का सबसे बड़ा एयर कूल्ड कंडेंसर भी इन्होंने जो है कि नॉर्थ करणपुरा में बना करके दिया है। Significantly this air cooled condenser was commissioned by, और इसको भी कमीशन किया भेल ने in the absence of OEM, OEM support के बिना इन्होंने इस चीज को किया। Thus demonstrating its engineering power. इस तरह से इन्होंने दिखाया कि भेल के पास जो इंजीनियरिंग पावर है वो कितनी जबरदस्त है। The company also successfully commission, company ने 800 केवी प्लस माइनस 6000 एमवी यूएचवीडीसी लिंक को वेस्टर्न रीजन के ग्रिड में और साउथर्न रीजन के ग्रिड में कमीशन करके सक्सेसफुली बनाया है। तो इस तरह से कंपनी ने अपनी कंट्रीब्यूशन, अगर हम देखें तो सर, देखिए सरकारी कंपनियों का केवल और केवल प्रॉफिट कमाना ही उद्देश्य नहीं होता, सरकारी कंपनियां सोसाइटी के लिए भी काम करती हैं और यहाँ पे बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट होते हैं जो सरकार इन्हें पूरा करने के लिए देती है। तो उस तरह से हम देख सकते हैं कि इन्होंने देश के लिए एक अच्छी सेवा प्रस्तुत की है, लेकिन उसके साथ-साथ यहाँ ये भी इम्पोर्टेंट है कि शेयर होल्डर्स को बराबर जो है उनके इन्वेस्टमेंट का वैल्यू मिलना चाहिए। और अब क्योंकि Bhel Profit में आ गई है तो ये एक बहुत अच्छी बात है कि सरकारी कंपनी लॉस में एक चलने वाली कंपनियों का एक इमेज होता है वो तोड़ के, और भेल एक देश की एक बड़ी कंपनियों में से एक है, अब प्रॉफिट में आ गई है। तो ये एक अच्छी न्यूज है पूरे के पूरे मार्केट के लिए और खास करके हैवी इलेक्ट्रॉनिक सेगमेंट की कंपनियों में। फ्रेंड्स, ईवी पर जोर है, चारों तरफ इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल पर जोर है, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल को फ्यूल कौन देगा, इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल को पावर कौन देगा? तो पावर देने के लिए तैयार है Tata Power. Tata Power और टाटा मोटर्स के बीच में जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ है उस पर बात करते हैं। इन दोनों ने हाथ मिलाया है to install seven M W P Megawatt P solar rooftop expansion project in Pune. Pune में इन लोगों ने इंस्टॉल करने का फैसला किया है और with expansion Tata Motors PV manufacturing unit will now house India's largest on site solar project of 17 megawatt. इन्होंने ये कहा है कि इसके साथ, इस एक्सपेंशन के साथ टाटा मोटर्स जो है वो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के साथ इसमें largest on site solar project वाली कंपनी बन जाएगी। Project to generate 23 million units of electricity, 23 million unit electricity यहां से जनरेट होगी, mitigating 5.23 lakh tons of CO2। Carbon dioxide जो है वो 5.23 लाख टन के बराबर इससे कम होगा, यानी कि इक्विवेलेंट टू 8.36 लाख ट्री, 8.36 लाख जितने पेड़ कार्बन डाइऑक्साइड सोख लेते हैं उतने बराबर ये काम यहाँ पर हो जाएगा। टाटा ग्रुप ने अपने एक प्रॉमिस जो उनकी है कि सस्टेनेबल मैन्युफैक्चरिंग वो करेंगे। टाटा ग्रुप की जो कमिटमेंट है एनवायरनमेंट के प्रति और सस्टेनेबल मैन्युफैक्चरिंग के प्रति, उसको आगे बढ़ाते हुए उन्होंने Tata Power लिमिटेड और टाटा मोटर्स के साथ एक साथ ये लोग आए हैं और 7 मेगावाट सोलर रूफटॉप प्रोजेक्ट के लिए टाटा मोटर्स के पैसेंजर व्हीकल प्लांट में जो चिखली पुणे में स्थापित होगा और थर्ड फेज में ये ज्वाइंट में 17 मेगावाट ऑन साइट प्रोजेक्ट का डेवलपमेंट करेंगे ये दोनों कंपनियां मिलकर के, और इस तरह से ये जबरदस्त तरीके से एक Solar Power Generation के लिए काम करेंगी। Tata Motors and Tata Powers have recently inked a power purchase agreement for this project और इसके लिए इन लोगों ने पावर परचेज एग्रीमेंट हाल ही में कर लिया है। कमेंटिंग ऑन द प्रोजेक्ट, जो राजेश खत्री है vice president operation Tata Motors passenger vehicle के, उन्होंने कहा है कि Tata Motors has been working towards reducing green house gases. Tata Motors इस दिशा में काम कर रही है कि ग्रीन हाउस गैसेस जो है वो कम से कम निकले और हम नेट जीरो एमिशन की तरफ जो हमारा लक्ष्य है उस पर आगे बढ़े। और इस दिशा में जो ये पुणे के प्लांट में ये किया जा रहा है ये काम installation of electricity, renewable electricity का, ये एक मील का पत्थर देश के लिए साबित होगा। और इस तरह से इन्होंने इस पूरे के पूरे प्रेस रिलीज में इस पर बात की है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर 7 megawatt roof top solar power agreement यहाँ साइन कर रहे हैं दोनों कंपनी के अधिकारी, टाटा मोटर्स के और Tata Power के। तो ओवरऑल इस कंपनी के बारे में भी यहाँ पे बताया गया है कि Tata Power क्या है। Tata Power is India's largest integrated power company and together with its subsidiary and jointly controlled entities has installed managed capacity of तेरह हजार छह सौ पैंसठ, तेरह हजार छह सौ पैंतीस मेगावाट का इनके पास कैपेसिटी है। तो एक बड़ी कंपनी है। टाटा मोटर्स के बारे में भी क्या कहना, Tata Motors part of USD 109 global Tata group की जबरदस्त एक कंपनी है, लीडिंग कंपनी है और इसके पास बहुत सारी गाड़ियां हैं जो कि आप देख सकते हैं कि ये ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरर ऑफ कार हैं, यूटिलिटी व्हीकल्स बनाते हैं, पिकअप अप्स बनाते हैं, ट्रक्स बनाते हैं, बसेस बनाते हैं, offering extensive range of integrated smart and e mobility solution देते हैं। तो इन दोनों कंपनियों का एक साथ आना एक बड़ा डेवलपमेंट है। फ्रेंड्स, आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसको लाइक करिए, कमेंट करिए और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करना ना भूलिए। Thank you so much friends.